Hi friends, welcome back to my channel. We are started with the NEET revision lectures और आज हम लोग बात करेंगे projectile motion पे। अब बहुत सारे स्टूडेंट्स को projectile motion के क्वेश्चन डील करने आता ही नहीं, क्योंकि वो कॉन्सेप्ट नहीं पकड़ते, वो फॉर्मूला पकड़ते हैं। फॉर्मूला पकड़ोगे तो आंसर नहीं आने वाला है, कॉन्सेप्ट को पकड़ो। प्रोजेक्टाइल का कोई भी क्वेश्चन होने दो, सिर्फ दो मेथड से सॉल्व हो सकता है। एक तो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में क्या बात चल रही है और एक वर्टिकल डायरेक्शन में क्या बात चल रही है। तो मैं यहाँ पे तुम लोगों को लिख के देता हूँ कि क्या करना है। पहला काम सोचना है वर्टिकल डायरेक्शन में क्या चल रहा है, और वर्टिकल डायरेक्शन में जब बात होगी तो आपको काइनामेटिकल इक्वेशन यूज करना है, चाहे कुछ भी हो जाए। अगर फॉर्मूला याद नहीं आता है तो काइनामेटिकल फॉर्मूला लगाओ और आंसर निकालो। दूसरी बात, हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में क्या चल रहा है, और हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में जो चल रहा है वो हमेशा एक ही फॉर्मूला से करना है, speed is equal to distance upon time. अब projectile motion में थ्रू आउट दो वेलोसिटी के कंपोनेंट हो गए, मतलब अगर वेलोसिटी फाइंड करने कोई बोलता है तो आपको दो वेलोसिटी फाइंड करना है, एक तो वर्टिकल डायरेक्शन में क्या है और एक हॉरिजॉन्टल, जिसमें से हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी हमेशा सेम ही रहता है। ओके, मैं चालू करता हूं एक आइडिया से ताकि क्लियर हो जाए कि करना क्या है। चलो, ये मेरा एक projectile motion मैंने मार्क किया। अब इसमें यहाँ पे एक इनिशियल वेलोसिटी होता है u, लेकिन इसको रिजॉल्व करना होता है, ये होता है u cos और यहाँ पे होता है u sin। अब एक एक इंपॉर्टेंट बात मार्क करते जाता हूँ। U बार अगर लिखना है तो मैं लिखूंगा u cos theta i cap plus u sin theta j cap, ये वेलोसिटी वेक्टर लिखा है, जिसमें से u cos theta constant रहेगा थ्रू आउट, मतलब पूरे मोशन में कहीं पे भी मैंने पूछा वेलोसिटी तो ये तो उतना ही रहने वाला है u cos theta. Vertical velocity change होते जाएगा because जो ग्रेविटी है वो नीचे खींच रहा है, तो throughout the motion acceleration is due to minus g. तो जब भी काइनामेटिकल इक्वेशन तुम लगाओगे तो एक्सेलरेशन माइनस जी लेना है।
अब यहाँ पे हाईएस्ट पॉइंट पे सिर्फ हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट ही होता है, वर्टिकल कंपोनेंट इसका जीरो होता है। तो ये इनिशियल वेलोसिटी, ये final velocity, final velocity at peak vertical direction में it become zero. लेकिन जब ये ग्राउंड को स्ट्राइक करता है तो हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी तो सेम ही रहता है, लेकिन वर्टिकल कंपोनेंट भी मिलता है और वो इतना ही होता है u sine theta. याद रखना, ग्राउंड को जब हिट करेगा तो u sine theta, ये भी u sine theta, सिर्फ डायरेक्शन रिवर्स है। अच्छा, डायरेक्शन रिवर्स होने से क्या बनेगा, तो यहाँ पे अगर किसी ने वेलोसिटी पूछा फाइनल वेलोसिटी क्या, तो u cos theta i cap ये तो लिखना ही है, लेकिन ये माइनस डायरेक्शन में, इसके लिए minus u sine theta j cap आ जाएगा। याद रखना, बहुत इंपॉर्टेंट बात बोला है मैंने कि जब ये ग्राउंड को हिट करेगा तब उसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट तो उतना ही रहेगा, लेकिन वर्टिकल कंपोनेंट का सिर्फ डायरेक्शन चेंज होता है। हाँ, थ्रू आउट the motion बाकी किधर भी u sine theta नहीं होगा, लेकिन जब वो हिट करेगा तो u sine theta ही बनाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब इसमें तीन फॉर्मूला जो हम लोग याद रखते हैं वो होता है time of flight t which is two u sine theta upon g. ये अब अगर क्वेश्चन में जाए आया कहाँ से, मेरे को फॉर्मूला याद नहीं आया एग्जाम में, तो क्या करूँगा, तो कुछ नहीं करेगी, यहाँ से यहाँ तक का मोशन कंसीडर करूँगा मैं, यहाँ से यहाँ तक, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक का जाने का टाइम होता है time of flight. Vertical displacement, ये ऊपर गया वापस इधर ही आ गया, तो डिस्प्लेसमेंट जीरो ले लूंगा। Initial velocity u sine theta हो जाएगा, बराबर है। तो s zero हो गया, इनिशियल वेलोसिटी पता है, टाइम ढूंढना है और acceleration is due to gravity करके कैलकुलेशंस कर लूंगा, तो t equal to two u sine theta upon g answer हो जाएगा। Now next, range का कैलकुलेशन होता है। अब रेंज जो होता है वो यहां से यहां तक कितने डिस्टेंस तक ट्रैवल किया वो रेंज होता है। जो लोग I P L देख रहे हैं ना आजकल, I P L में जब सिक्स मारता है ना तो दो वैल्यू दिखाते हैं कि हाइट ऊपर कितना तक गया और हॉरिजॉन्टल कितना डिस्टेंस। बोला नब्बे मीटर का सिक्स मारा है तो नब्बे मीटर ऊपर नहीं, नब्बे मीटर हॉरिजॉन्टल है और उसी को रेंज बोलते हैं। तो रेंज का वैल्यू है u square sine two theta upon g, या तो मैं ये प्रीफर करता हूं two u square sine theta cos theta divide by g, ये फॉर्मूला, दोनों में से कोई भी एक चलेगा। और ये कहां से आया, तो ये भी इजी है। देखो जब हॉरिजॉन्टल की बात करूंगा रेंज का, तो इनिशियल वेलोसिटी ये और वो कांस्टेंट रहेगा, तो वेलोसिटी का फॉर्मूला होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम, तो डिस्टेंस का वैल्यू हो जाएगा वेलोसिटी इनटू टाइम, तो वेलोसिटी मेरा है u cos और ये टाइम ये रहा, इसको मल्टीप्लाई करके बन गया अपना।
तो ये रेंज का वैल्यू होता है। रेंज मैक्सिमम कभी होता है तो थीटा पैंतालीस पे होता है। लेकिन रेंज के बारे में और एक दो बातें बता देता हूं। Range for theta and ninety minus theta will be same. Important बात है कि अगर कोई थर्टी डिग्री से प्रोजेक्ट कर रहा है और कोई सिक्सटी डिग्री से प्रोजेक्ट कर रहा है, थर्टी डिग्री और सिक्सटी डिग्री, तो थर्टी और sixty, sixty is basically ninety minus thirty, sixty हो गया, तो they are complementary angle बोलते हैं। वापस बोलता हूं, अगर एक ने थर्टी से फेंका, दूसरे ने सिक्सटी से फेंका, तो दोनों सेम जगह पे ही जाके गिरेंगे। दूसरी बात, ये फर्स्ट पॉइंट जो याद रखना है, थीटा थीटा, लेकिन ये थीटा हॉरिजॉन्टल के साथ बना रहा है और ये थीटा वर्टिकल के साथ बना रहा है। मतलब थर्टी डिग्री हॉरिजॉन्टल बोला या थर्टी डिग्री वर्टिकल बोला, आंसर सेम ही आएगा, दोनों सेम जगह पे गिरेंगे। Thirty degree horizontal, thirty degree vertical, answer same ही आएगा, दोनों सेम जगह पे ही गिरेंगे, रेंज सेम होगा। ये सेकेंड पॉइंट जो याद रखना है, range. Third point, forty five minus theta और फोर्टी फाइव प्लस थीटा, इसमें भी रेंज सेम ही आएगा। एक को फोर्टी फाइव माइनस थीटा, एक को फोर्टी फाइव प्लस थीटा। इसका सिंपल आइडिया अगर मैं बोलूँ तो thirty degree is basically forty five minus fifteen degree, और सिक्सटी डिग्री बोला तो फोर्टी फाइव प्लस फिफ्टीन degree, और थर्टी सिक्सटी पे अगर सेम आता है तो forty five minus fifteen, forty five plus fifteen पे भी सेम ही आएगा। तो ये रेंज के बारे में तीन बातें याद रखनी है कि रेंज इक्वल कभी कभी होती है। फिर एक क्वेश्चन पूछते हैं, हाइट ढूंढो कि ये मैक्सिमम हाइट कितना होता है, एच। तो एच का value u square sine square theta divide by two g. अब इसको भी अगर नहीं याद आया, सर मेरे को याद नहीं रहता ये सब, कोई बात नहीं, देखो यहां से यहां तक का सिर्फ टाइम देखने का, यहां से यहां तक का जो टाइम होता है वो टी बाई टू टाइम होता है, हाफ टाइम। डिस्प्लेसमेंट कितना, एच, टाइम कितना, इसका आधा। इनिशियल वेलोसिटी पता है, फाइनल जीरो है अपने पास, और हाइट ढूंढना है, थर्ड इक्वेशन यूज कर लो, आंसर आ जाएगा u square sine square theta upon two g. तो बेसिकली ये जो फॉर्मूला हम बनाते हैं, टी का फॉर्मूला, are का फॉर्मूला, मैं तो बोलता हूं मैं सब याद ही नहीं रखता, मैं ये फॉर्मूला कहाँ से आया ना वो याद रखता हूँ, ताकि कैलकुलेशन में मिस्टेक ना हो।
अच्छा क्यों सर ऐसा क्यों याद रखते हो? कभी बीच में पूछ लिया कि भाई तीन सेकेंड के बाद वेलोसिटी बताओ, अभी कैसे निकालेंगे तीन सेकेंड के बाद वेलोसिटी? तो आंसर है अगर आपको टेक्निक पता है तो तीन सेकंड के बाद निकाल सकते हैं। कैसे निकालेंगे? इसका हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी तो तीन सेकंड के बाद इतना ही रहेगा, तीन सेकंड के बाद मुझे फाइनल वेलोसिटी ढूंढना है कि भाई क्या है, तो इनिशियल पता है, फाइनल ढूंढना है, टाइम दिया है तीन सेकंड और एक्सेलरेशन पता है, मैं फर्स्ट इक्वेशन यूज कर लूंगा v equal to u plus a t vertical में, तो मुझे वर्टिकल में मिल गया, हॉरिजॉन्टल में पता है रिजल्टेंट will be दोनों का स्क्वायर रूट करके स्क्वायर। तो टेक्निक अगर आपको पता है ना प्रोजेक्टाइल का तो काम बहुत ही इजी होगा। मैं बार बार बोल रहा हूं टेक्निक याद रखना है, फॉर्मूला नहीं। फॉर्मूला याद रखने से काम नहीं होने वाला है। तो ठीक है, वापस बोलता हूं, टेक्निक है क्या सर? कब से टेक्निक टेक्निक कर रहे, टेक्निक क्या है? क्वेश्चन कुछ भी आने दो, आपको दो मोशन कंसीडर करने, एक वर्टिकल डायरेक्शन जिसमें काइनामेटिकल कोई तो भी काइनामेटिकल इक्वेशन लगेगा, और दूसरा यूनिफॉर्म स्पीड जो लास्ट वीडियो में मैंने बात की थी, speed is distance upon time करके आंसर निकालने। ये दो जगह से अगर तुमने काम कर लिया तो आंसर निकालना इजी होगा, क्योंकि वेलोसिटी हमेशा इसके दो कंपोनेंट बनते हैं, ये इसका प्रॉब्लम है। दूसरी बात, इसका इक्वेशन कोई कोई टीचर बना देते हैं, प्रोजेक्टाइल का इक्वेशन ये याद रखने का, प्रोजेक्टाइल का इक्वेशन, ठीक है मैं बनाता हूँ। प्रोजेक्टाइल का इक्वेशन जो है वो है y is equal to a x minus b x square, मैं ऐसा याद रखता हूँ। What is a? तो a is tan theta and b is g square by two u square cos square theta. ये a b याद रख लिया, लेकिन सिर्फ a b याद रखने से काम नहीं होगा, इसको ऐसा याद रखने का a by b h होता है, a square by four b r होता है, sorry a by b r होता है, a square by b a square by four b h होता है, a by b are होता है। अच्छा a by b are, इससे क्या फायदा क्या है? तो अपना इक्वेशन हम लोग को ऐसा दिया है, समझो five x minus two x square equation of projectile, और अपने को बोला फाइंड रेंज, तो यहां से a by b direct ढूंढेंगे, a है फाइव, b है two, answer two point five range. और अगर हाइट पूछा तो a square by four b कर देंगे तो हाइट मिल जाएगा। तो ये प्रोजेक्टाइल में सिर्फ तुम लोग को नीट में यही पूछते, ग्राउंड लेवल से ग्राउंड लेवल तक। इसके दूसरे बहुत सारे केसेस है कि एक हाइट पे से जब नीचे फेंकेगा तो क्या करने का, काइनामेटिकल इक्वेशन। काइनामेटिकल इक्वेशन से सारे प्रॉब्लम सॉल्व हो सकते हैं प्रोजेक्टाइल के, मैं बार बार बोल रहा हूं, ठीक है। लेकिन कुछ लोगों की मन की संतुष्टि के लिए मैं एक बार हाइट वाला क्वेश्चन भी लेता हूं कि कैसे डील करते हैं। हम्म तो हमारे पास हाइट वाले क्वेश्चन को कैसे डील करना है उसको समझना है। देख लो, इसके मैं दो केस बनाता हूं। ये एक हाइट है h, यहां से एक बॉडी को थ्रो करना है। अब दो ऑप्शन है, इसको मैं ऐसा ऊपर फेंक सकता हूं, इसको मैं ऐसा हॉरिजॉन्टल फेंक सकता हूं। तो कैसे भी फेंको, तो एक ऑप्शन लेते हैं। ये भाई आ गया मेरा बाबू, ये बाबू ने थ्रो किया पत्थर और ये ऐसा फेंका, ये ऐसा जाके गिरा, ये इसका रेंज बन गया और यहां से यहां तक गिरने का जो टाइम है वो टाइम पीरियड बन गया। अब वापस टाइम पीरियड, टाइम पीरियड जब भी ढूंढना है या टाइम ऑफ फ्लाइट जब भी ढूंढना है तो अपने पास एक इक्वेशन याद रखने का एक स्टेटमेंट देता हूं। अगर हाइट है तो फ्लाइट है, या फ्लाइट है तो हाइट है। ये क्या बोला सर? फ्लाइट में जब हम बैठते, टेक ऑफ किया फ्लाइट और फिर नीचे, तो जब तक वो टेक ऑफ ही नहीं करेगा तो टाइम काउंट कैसे करेंगे? तो आंसर है जब भी टाइम पीरियड ढूंढना है तो वर्टिकल मोशन काउंट करना है, not horizontal. Time जब भी कैलकुलेट करना है वर्टिकल मोशन काउंट करना है। तो एक एग्जांपल इसका दिया है मैंने। तो वर्टिकल एस डिस्प्लेसमेंट है एच, ये यहां से नीचे काउंट कर रहा हूं तो माइनस एच लिख दिया। ये ऐसा फेंका है तो वर्टिकल वेलोसिटी जीरो है, ओनली हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी है इसके पास। जो वेलोसिटी से इसने थ्रो किया है वो हॉरिजॉन्टल है, वर्टिकल नहीं है, तो वर्टिकल वेलोसिटी ही जीरो हो गया इसका। मुझे यहां से यहां तक का टाइम ढूंढना है, that is the time of flight ढूंढना है, and acceleration is due to gravity. मैं सेकेंड काइनेमेटिकल इक्वेशन यूज करूंगा तो ये है माइनस एच, ये है zero vertical, minus half g t square, minus minus become plus, t का वैल्यू आ गया टू एच बाई जी और रूट में ये अपना टाइम ऑफ फ्लाइट बन गया। यहां से यहां कुछ नहीं किया, काइनेमेटिकल लगाया, आंसर निकाल लिया। रेंज निकालना है आर, तो distance is velocity into time. Velocity कौन सा, तो जो थ्रो किया वही वेलोसिटी होगा into time of flight, that is u into root of two h by g. Simple है। अब दूसरा क्वेश्चन पूछते, जब यहां पे हिट करेगा तो ये हॉरिजॉन्टल के साथ क्या एंगल बनाता है वो पूछते हैं। तो कोई बात नहीं, एंगल ढूंढने के लिए पहले यहाँ पे वेलोसिटी सोचो, तो ये वेलोसिटी u, ये पता नहीं क्या है, वी वाई ढूंढना पड़ेगा। अब वी वाई कैसे ढूंढेंगे, तो काइनेमेटिकल इक्वेशन लगाऊंगा मैं, इनिशियल वेलोसिटी जीरो, फाइनल ढूंढना है मुझे। अब इनिशियल वेलोसिटी जीरो, फाइनल मुझे ढूंढना है, और क्या क्या पता है, तो डिस्प्लेसमेंट पता है कि भाई h जितना डिस्प्लेसमेंट होने वाला है, या माइनस h लिख सकते हैं, और एक्सेलरेशन is g, तो ये दोनों minus minus. Third kinematical equation लगाऊंगा मैं तो मेरा इक्वेशन बनेगा v y square equal to u y square plus two a y s y. मुझे वी वाई स्क्वायर ढूंढना है, ये जीरो है, टू, ये है माइनस जी, ये है माइनस एच, तो v y is equal to root of two g h, v y मिल गया। अब वी वाई अगर मिल गया मुझे तो यहाँ पे एंगल ढूंढने से मुझे कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि ये फॉर्मूला होगा tan theta is equal to v y upon u, तो tan theta is equal to root of two g h by u. Tan theta, theta will be tan inverse, ये थीटा मिल गया। यहाँ पे स्ट्राइक करेगा तब वेलोसिटी मिल गया, root of two g h होगा, एंगल मिल गया हॉरिजॉन्टल के साथ। तो मैंने कोई फॉर्मूला रट्टा नहीं मारा, मैंने बेसिक अप्लाई किया, आंसर आ गया। अब इसी में एक क्वेश्चन और आता है कि भाई इधर एक और बिल्डिंग है और इसने फेंका, इसके घर के अंदर गया, तो कुछ नहीं, फॉर्मूला टाइम पीरियड का यही रहता है कितना टाइम लगता है, लेकिन जो h लेंगे वो दोनों का जो हाइट का डिफरेंस होगा वो लेना होगा बस, तो उसका भी काम हो गया। तो प्रोजेक्टाइल में इसको अभी ऊपर फेंका, तो ऐसे टाइप के क्वेश्चन सिर्फ जेई में आते हैं, नीट में नहीं, क्योंकि ऐसे टाइप के क्वेश्चन में टाइम पीरियड डायरेक्ट नहीं मिलता है, उसमें क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनता है जो नीट में नहीं आता है, तो क्यों करना है? टाइम वेस्ट मत करो, जो नीट में नहीं आता है उसमें टाइम वेस्ट मत करो। इनफैक्ट कभी हाइट वाला क्वेश्चन भी नहीं पूछा है, तो आप अपना टाइम बचा सकते हो ये हाइट वाले क्वेश्चन में। तो this is all about projectile motion. Next video में हम लोग और एक टू डायमेंशनल मोशन के बारे में बात करेंगे, that was circular motion, और उसके लिए देखना पड़ेगा next video. For that stay tuned.